Hi friends, good morning everyone. LT Salim Usmani channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं laboratory waste management. Laboratory में जो हमारा biomedical waste colour code use होता है, जैसे लेबोरेटरी में हमने कोई हमको डिस्कार्ड करना है, कोई हमारा यूज़ होने के बाद बॉक्स है या ग्लव्स है या ट्यूब है या सिरिंज है, वो कौन से डस्टबिन में हमें कौन सी चीज़ डिस्कार्ड करना है, आज हम इस वीडियो में वो सब चीज़ों के बारे में जानने वाले हैं। और फ्रेंड्स, हम ये देखेंगे कि जो हमारी लेबोरेटरी के टिश्यू होते हैं, हिस्टोपैथोलॉजी डिपार्टमेंट में टिश्यू है, ऑर्गन है, फ्लूइड है, सीरम है या जो चीज़ है, वो हम किस कलर कोड में कौन से डस्टबिन में डिस्कार्ड करते हैं, आज इस वीडियो में हम ये सारे डिस्कस करने वाले हैं। जैसे हम जब लेबोरेटरी में जाते हैं तो कलेक्शन सेंटर हो, चाहे वो हेमेटोलॉजी डिपार्टमेंट हो, वो क्लिनिकल डिपार्टमेंट हो, वो सीरोलॉजी डिपार्टमेंट हो, वो माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट हो, वो हिस्टोपैथोलॉजी डिपार्टमेंट हो, लेबोरेटरी का कोई सा भी डिपार्टमेंट सही, लेकिन उन सारे डिपार्टमेंट के अंदर तीन कलर के हमें डस्टबिन दिखते हैं। फर्स्ट हमें ब्लैक, फिर रेड, फिर येलो। ये तीन डस्टबिन हमें हर एक लेबोरेटरी के डिपार्टमेंट में रखे होते हैं। तो आइए अब हमें इस वीडियो में जानने वाले हैं कि जो हमारे ये डस्टबिन होते हैं उसमें हम कौन से डस्टबिन में कौन सी चीज़ डालते हैं। तो फर्स्ट हम देखते हैं ब्लैक डस्टबिन। ब्लैक डस्टबिन जो भी हमारा non infected plastic and tissue paper होता है, या नॉर्मल कोई बॉक्स है या कोई टिश्यू पेपर है या कोई प्लास्टिक है जो विदाउट इन्फेक्टेड है, जिसमें कोई भी इन्फेक्शन वाली चीज़ नहीं लगी है, उसको हम ब्लैक में डालते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे चाय के कप होते हैं या कोई किट का बॉक्स हो गया या फिर कोई भी सामान है जो पन्नी में पैक होके आया है उसके ऊपर की पॉलीथीन है, जिससे कोई भी इन्फेक्टेड वाले चांसेस नहीं है, उसको हम ब्लैक में डिस्कार्ड करते हैं। उसके बाद आता है हमारा रेड। रेड में जो भी हमारे प्लास्टिक इन्फेक्टेड वाली चीज़ें होती हैं, जैसे हमारे ग्लव्स हो गया, हमारी ट्यूब्स हो गई, हमारी ESR tip हो गई, हमारी छोटी छोटी टिप्स होती हैं जो हम लेबोरेटरी में यूज़ करते हैं, तो वो सारी चीज़ें हमें इसमें रेड वाले डस्टबिन में डालना चाहिए होती है। जो जितना भी प्लास्टिक वाली होती है वो हम उसको रेड वाले डस्टबिन में डालते हैं। उसके बाद आता है हमारा येलो कलर का डस्टबिन, जिसको हम बोलते हैं येलो डस्टबिन। तो येलो कलर के डस्टबिन में हमको जैसे हमारे ह्यूमन्स बॉडी कोई ऑर्गन हिस्टोपैथ डिपार्टमेंट में है, या कोई हमारे पेशेंट का कोई बॉडी पार्ट है, या पेशेंट का कोई सीरम है, पेशेंट का बॉडी फ्लूइड है, तो जो भी जैसे हमारे इन्फेक्टेड कॉटन होती है, माना कोई हमने कलेक्शन लिया है या कुछ भी स्वैब किया है, तो जो ये टिश्यू और ऑर्गन्स ये सारी चीज़ हमें येलो वाले डस्टबिन में डिस्कार्ड करना चाहिए। और इसके बाद हमारा कुछ जगह पे कलेक्शन सेंटर पे हमारा एक निडल डिस्कार्ड वाला एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन होती है, जिसमें हम निडल लगा देते हैं और वो उसको डिस्ट्रॉयड कर देता है। कुछ जगह पे हमारे हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन की एक कैन होती है, जिसमें निडल और सिरिंज हमको उसमें डिस्कार्ड करनी होती है। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा ये टॉपिक था। हमने इसमें वीडियो में जाना कि biomedical waste क्या होता है, कौन से डस्टबिन में कौन सी चीज़ डालना चाहिए, इन सब के बारे में। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को सपोर्ट कीजिए और लाइक कीजिए और subscribe कीजिए।